वैसे तो अहिंसा सभी धर्मों का सार है, पर थाईलैंड में एक बौद्ध मंदिर पर पशु अत्याचार के गंभीर आरोप लग रहे हैं। टाइगर टेम्पल के नाम से मशहूर इस मंदिर की खासियत रही यहां मंदिर परिसर में बाघों की खुलेआम मौजूदगी, पर अब आरोप यह है कि इसी की आड़ में यहां हो रहा था अवैध व्यापार।
दुनिया भर में मशहूर थाईलैंड के जिस बौद्ध मंदिर को बाघों के लिए सबसे सुरक्षित जगह माना जाता था, जिस टाइगर टेम्पल को देखने देश विदेश से टूरिस्ट आते थे, उनके करीब जाते थे, बाघों के साथ खेलते थे, वही बाघ मंदिर इन दिनों विवादों में है। एक ओर जहां बाघ को बचाने की मुहिम पूरी दुनिया में जोरों पर है, वहीं दूसरी ओर बाघों के लिए सबसे सुरक्षित जगह माने जाने वाले थाईलैंड सायोक टाइगर टेम्पल में इन्हीं बेजुबानों पर जुल्म ढाए गए। बाघों को शक्ति के रूप में भी देखा जाता है, लेकिन थाईलैंड के इस टाइगर टेम्पल से एक या दो नहीं बल्कि बाघ के 40 बच्चों के शव मिले। इससे सनसनी फैल गई है। हैरानी की बात यह है कि इन सभी शवों को फ्रिज में खाने की दूसरी चीजों के साथ रखा गया था। बैंकॉक से 140 किलोमीटर दूर कंचनबरी में मौजूद ये टाइगर टेम्पल विदेशी पर्यटकों और खास तौर से भारतीयों में खासा लोकप्रिय है। यहाँ पल रहे बाघ उन्हें आकर्षित करते हैं। यहाँ आने वाले लोग शावकों के साथ सेल्फी भी लेते हैं। मंदिर में 15 साल पहले बाघों को रखना शुरू किया गया था। हालांकि इस दौरान मंदिर प्रशासन पर वन्य जीवों की तस्करी में शामिल होने के आरोप लगते रहे। इन आरोपों के चलते मंदिर पर सोमवार को छापा मारा गया था। कार्रवाई के दौरान थाईलैंड के Department of National Park, Wild Life and Plant Conservation के दल ने बुधवार को अपनी खोजबीन शुरू की तो उन्हें इन शावकों के शवों के अलावा दूसरी कई और संरक्षित प्रजातियों के कंकाल भी बरामद हुए। आपको बताएं कि इस साल जनवरी में नेट जियो चैनल ने बाघों की तस्करी का खुलासा किया था। इसके मुताबिक यहां से बाघों के अंग बेचे जा रहे थे। लाओस में टाइगर फर्म के साथ बाघों का लेन देन होता है। इस टेम्पल पर पहले भी बाघों का तेजी से प्रजनन कराने का आरोप लगा है। नेट जियो और C4 life के मुताबिक बैंकॉक से 2 घंटे की दूरी पर मौजूद इस मंदिर में पिछले दशक से ही बाघों को खरीदा बेचा जा रहा है। इन्हीं आरोपों के बाद और टेम्पल परिसर से शावकों के शव बरामद होने के बाद टाइगर टेम्पल से 137 बाघों को हटाने की कार्रवाई शुरू हुई। सोमवार को 1000 से ज्यादा लोगों की टीम थाईलैंड की स्पेशल पुलिस टीम के साथ मंदिर परिसर पहुंची। यहां रह रहे बौद्ध भिक्षुओं ने कार्रवाई का विरोध किया, लेकिन पुलिस के आगे उनकी एक न चली। इसके बाद बाघों को बेहोश कर टाइगर टेम्पल से उन्हें हटाने की कार्रवाई शुरू हुई। फिलहाल रेस्क्यू किए गए बाघों को नेशनल पार्क में रखा जा रहा है। बाघों को हटाने में जुटे करीब 1000 कर्मचारियों को हफ्ते भर का समय लगेगा, जबकि मंदिर प्रबंधन अभी भी पशुओं के साथ अत्याचार और तस्करी के आरोपों से इनकार कर रहा है।